आपने और किया हीए नहीं किया नहीं किया है आपको और लिए कहा है आप आपस लेजाई इसको वापिस कर देगी है जहां से आया है वहीं वापिस कर देगी है तो मतलब यह नहीं कहा है कि वह एक नया प्रिकार शुरूप किया है पूरे रिखने करें जबकि वह फ्रॉड हो निकल जाएगा और आप लोग उसके बाद कु आप लोगों को सेख़़्र करोंगें कहीं जाएंक कोई सनवाय नहीं होगी आप लोगों कि रूपर कर सकता है तो सबसे पहले लोग किसी जो इनधू आफिशल वाफ साइट है चाहे वह बैंक की अफिशल वेब साइट है या अमेंजों की फिलीप कौट की उनकी उफिशल वेब साइट पर जाए आफिशल वेब साइट पर जाए आफिशल वेब साइट के बगार बाकी वेब साइट इस पर नहीं जाए आते हैं आपके फोन पर आप तो जानते होंगे आपको भी आएंगे आएंगे कि इस इस साइट पर आफ क्लिक करिए तो जो अ पहले तो कालज का ही सिस्टम था अब तो थोड़ा चेंज हो गया है लेकिन में पहले काल करते थे लोगों को यह नहीं है लोगों को इन आफर्स में नहीं आना चाहिए क्या आफ की लाटरी लग गई है आपको गवर्मेंट अफ इंडिया यह फोन नंबर आफका लाटरी जीत एटीम का एटीम डिटेल्स यहां एटीम का पीन पासवर्ड शेयर करें ऐसा ऐसा बचने उससे उनको बचना चाहिए क्योंकि यह इसी आफर्स के जिरिये वो लोगों को ट्रैप करते हैं ताकि उनके अकाउंट उससे पैंसा निकाल अगर काल करेगा के वाइसी के लिए बै लैंक में आईए वो किसी साइट यहां किसी और जगह का नंबर नहीं देते यहां वो किसी भी ऑनलाइन साइट पे आफ अपना यह डिटेल कभी भी शेयर ना करिए चाहे वो एटीम की डिटेल है उसका वो सीवीवी नंबर है यूपी आई डिटेल खास तोर जब आपको आ सिटूडेंटिस के बगार भी लोग आए हैं तो उनको हमने जांग करी दिया कही नंबर से RBI के जैसे अगर आपकी कोई ग्रीविनिस है या कंप्लेंट है वो वेंक के ख़ला तो आप 1448 पे काल कर सकते हैं आप मिस काल भी दे सकते हैं मिसर काल अगर आपकी कोई ग्रीविनि से उसका रिड्रेसल के लिए फोन आएगा इसके लिए नंबर से आप कर सकते हैं अगर आपको बैंक के ख़लाब भी कोई ग्रीविनिस हो बैंक आपका मसला हल नहीं कर रहा है किसी कारण तो उसके लिए भी नंबर है 01352742001 तो इस पर आर्वी आई की तरफ से है नेशन व आजकल का जुका जबाना डिजिटल का ज़माना है बैंकिंग पूरी बदल गई है डिजिटल पालेट फारंपे आ गई है तो उसी केस में कैई जो फ्राडिस्टर होते है जिनको ज्यादा टेक्नालोडी का नोह होते है वो आम लोगों के साथ कही किसम कि फ्राड करते हैं तो उसी सलसले में यह यहां आरगिनास्ज पर केंग अणी लीड बेंक आफिस रियासी ने जल्दी रिपोर्ट करेंगे तो उसमें पैसे आने के चांसे वापस है बहतर है कि जागुरुकता ही फैलाए जाए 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 दूसरी चैनल के जिरिए तो ताकि लोग भचे इस प्रोग्राम का में मकसद है कि लोग लोग प्रिवेंशन इस बेटर देन क्युव तो पहले ही हम लोगों को जागुरुकत करें उनके साथ कोई फराड नके रहे हैं आज की प्रोग्राम में में यह बताया गया है कि जो इन्हों ने आर बी आी वालोने एřिस थोड़ी सी मुख लिया हुआ है कि हमें कोई भी ओटीपी यह कोई पिन कोट हमें किसी को भी हमें पता भी नहीं चलेगा कि कब कहां से पैसे निकल गए तो हमें यह हमें सभी को यह पताना चाहिए कि कभी भी हमें अपना OTP या पीन-कोड या शेयर नहीं करना चाहिए हमें अभरी टाइम सरक्षित मतलब की रहना चाहिए मेरा नाम शालू देवी है और मैं SVI RCT रहसी इंसीडियूर से आई हूँ और आज हमें जहीं जानकारी मिली बैंकिंग के बारे में हैं कि अगर कोई मतलब किसी किसम का कोई कॉल करें जहां को बोले कि OTP शेयर करो वो नहीं करना है और ना ही किसी को अदार नमबर देना है और ना ही बैंक अकाउंट नमबर देना है और यही बताया है कि किसी किसम का कोई कॉल करें और बोले कि OTP शेयर करो वो नहीं करना है